हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जिसको खाने के बाद आप कचौड़ी, पकौड़ी और समोसा खाना तो बिल्कुल भूल ही जाएँगे। आप इसे ब्रेकफास्ट में बनाइए या बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। चलिए तो फटाफट से बनाना इसको हम शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने पाँच उबले हुए आलू लिए हैं। आलूओं को हम सबसे पहले ग्रेट कर लेंगे। आप इन्हें मैश भी कर सकते हैं, पर आलूओं में कोई भी पीस नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर सारे आलूओं को हम ग्रेट कर लेंगे और ये देखिए आलू हमने ग्रेट करके तैयार कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा इंच अदरक का टुकड़ा, जिसको हमने पहले ही ग्रेट कर लिया है। साथ में दो हरी मिर्च डाल देते हैं, कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं, आधा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे और साथ में यहाँ एक चम्मच हमने गरम मसाला डाल दिया है। आधा चम्मच डाल देंगे चाट मसाला, जिससे नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। और एक चम्मच यहाँ पर हमने भुने जीरे का पाउडर डाल दिया है। बस हाथों से ही मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और लीजिए हमारे नाश्ते की चटपटी सी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। सभी मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लिया है। नमक डालना हम भूल गए थे, तो यहाँ पर आधा चम्मच हम नमक भी डाल लेते हैं और एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे। आप मसालों के साथ ही नमक भी डाल दीजिएगा। और ये स्टफिंग हो गई तैयार। अब हम डो लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है और इसमें चार चम्मच हम सूजी डाल देंगे। सूजी डालने से जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। नमक डालेंगे और आधा चम्मच इसमें हमने अजवाइन डाल दी है। अच्छे से सभी चीज़ों को कर लेते हैं मिक्स। और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल डालने से भी नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा हमारा। तो तेल को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी इसमें हम नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका एक डो तैयार कर लेते हैं। इसका डो बिल्कुल हम रोटी के डो जैसा ही बना के तैयार करेंगे। तो ये लीजिए डो हो गया हमारा बिल्कुल तैयार। इसको ढककर हम 20 मिनट के लिए रख देते हैं, क्योंकि सूजी भी हमने डाली है। सूजी से डो थोड़ा सा और सख्त हो जाएगा। अब एक बड़ा सा गोला लेंगे हाथों से ही उसे चिकना करेंगे और इसकी एक बड़ी सी पूड़ी हम बेल लेते हैं। तो चलिए फटाफट से इसको हम बेल लेते हैं। चकले पे चिपके नहीं, इसलिए चकले पे थोड़ा सा हमने तेल लगा लिया है। और ये लीजिए पूड़ी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई। अब एक कटोरी लेंगे या गिलास, कुछ भी आपने लीजिए, उससे इसे गोल गोल काट लेंगे, जिससे हमें बिल्कुल गोल पूड़ी मिल जाए। और ये देखिए पूड़ी गोल हो गई। अब इस पर हम एक डिज़ाइन बनाएँगे तो यहाँ पर हमने कद्दूकस लिया है। पूड़ी को रखेंगे और हल्का सा इसे प्रेस करेंगे, इससे पूड़ी में एक डिज़ाइन बन जाएगी। देखिए उठा के दिखाते हैं, ये देखिए। आप चाहें तो प्लेन भी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब इसमें लगाएँगे हम आलू की स्टफिंग। अच्छे से पूड़ी पर इसको फैला लेते हैं, बीच में ही फैलाएँगे, किनारों को हम छोड़ देंगे। और अब इस पर लगाएँगे थोड़ी सी हरी धनिया की चटनी। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। अलग से हमें चटनी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक पनीर का पीस रख देते हैं और पलट कर इसको गुजिया जैसा शेप देते हुए पूड़ी को साइड से चिपका देंगे, अच्छे से चिपका देंगे जिससे तलते समय ये खुले नहीं। और ये लीजिए एक नाश्ता बनकर तैयार हो गया। दूसरा नाश्ता थोड़ा सा हम अलग बनाएंगे। वापस से आलू की स्टफिंग को पूड़ी पर फैला लेंगे और इस पर हम लगाएंगे पिज़्ज़ा और पास्ता सॉस। इससे भी नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। आप चाहें तो यहाँ पर शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। और वापस से एक इस पर पनीर का पीस रख देंगे और इसको भी गुजिया का शेप दे देंगे। और जो ये नाश्ता बनेगा ये आपको बिल्कुल पिज़्ज़ा का स्वाद देगा। यहाँ पर हमने पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगाया है। आप शेजवान चटनी लगा सकते हैं या फिर टमाटो सॉस भी लगा सकते हैं। जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो आप उस फ्लेवर में इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको भी हमने तैयार कर लिया। सभी नाश्ते को हमने इसी तरह से बनाकर तैयार कर लिया है। कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख देते हैं। मीडियम तेल में हम अपने नाश्ते को डाल देंगे। एक बार में जितनी गुजिया आ जाती हैं उतनी हम इसमें डाल देंगे और दोनों साइड से बढ़िया गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखिएगा, ज़्यादा हाई फ्लेम पर आप इनको फ्राई मत करिएगा, नहीं तो ये फट सकती हैं। तो ये देखिए उलट पलट करते हुए बढ़िया गोल्डन कलर आने तक हम इनको कर लेते हैं फ्राई। आप इस नाश्ते को ब्रेकफास्ट में या बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। पहले से आप आलू की स्टफिंग तैयार कर लीजिए और बस फिर तो ये नाश्ता 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए कितना बढ़िया हमारे नाश्ते पर गोल्डन कलर आ चुका है। इनको हम लेते हैं निकाल। बाकी का नाश्ता भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं।
और ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया। अब ये कितना क्रिस्पी बना है ये भी हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, एक पीस हम आपको काट कर भी दिखाते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा नाश्ता। आपको कचौड़ी, समोसा दोनों का ये स्वाद देगा और वो भी अलग-अलग फ्लेवर में। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार तो बनाकर इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.